हे गाइस, जो RTI वाली वीडियो है उस पर काफ़ी लोग ये कमेंट करते हैं कि मैम इसका प्रोसीजर बताएं, इसका RTI डालने का तरीका बताएं। तो जो रिप्लाई बनता है वो बहुत छोटा नहीं हो पाता, वो काफ़ी बड़ा होता है। इसीलिए मैंने वीडियो के इसमें कमेंट पिन कर रखा है कि अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट में पूरा डिस्क्राइब करें ताकि मैं एक बार में समझ जाऊँ और उसके लिए फिर मैं शॉर्ट वीडियो बना के आपको एक्सप्लेन कर दूँ। क्योंकि अगर उसके फॉर्म में बताती हूँ रिप्लाई के तो वो थोड़ा इजी नहीं होता, आप समझ नहीं पाते हैं कि मैं क्या कहना चाहती हूँ, फिर आप मुझसे दोबारा पूछते हैं। तो इसीलिए मैंने सोचा कि मैं आपको शॉर्ट वीडियो के फॉर्म में बताऊँ ताकि आप ईजिली समझ पाएंगे। ठीक, तो चलिए शुरू करते हैं ये शॉर्ट सीरीज़, जिसमें फ़र्स्ट क्वेरी है राजन नंदन की, जो कि पंजाब से हैं। इनका ये पूछना है कि इन्हें इनके अंकल ने अडॉप्ट किया था और जिनके पास ये काफ़ी कम टाइम रहे, ज़्यादा टाइम इन्होंने अपने दादाजी के साथ स्पेंड किया। इनका ये मानना है कि इन्होंने सुना होगा कहीं से कि तुझे बेदखल कर दिया है, तो ये जानना चाहते हैं कि मुझे किस बिहाफ से मेरे जो property है पापा की, मतलब जो इनके अंकल हैं, उनसे बेदखल कर दिया है और किया है नहीं किया है, इस चीज़ की जानकारी के लिए ये RTI लगाना चाहते हैं। तो पहले तो मैं आपको कुछ दो तीन चीज़ें बताना चाहती हूँ। वो ये है कि आपको पहले ये पता होना चाहिए कि आपको किन किन संपत्ति से बेदखल किया जा सकता है। ठीक, आपका हर संपत्ति पे अधिकार नहीं है। पहली है पैतृक संपत्ति। पैतृक संपत्ति मतलब जो आपके दादाजी की हो और वो फिर आपके पिताजी को मिली हो। अब वो अंकल भी तो आपके पिताजी ही हो गए हैं, तो आपके पिताजी को मिली हो, वो आपके पिताजी ने खुद खरीदी नहीं है, वो उन्हें एक विरासत के तौर पे मिली है, तो उस पर आपका पूरा अधिकार है, उससे आपको किसी भी कीमत पे बेदखल करा ही नहीं जा सकता। दूसरा है सह संपत्ति, मतलब जो आपके पिताजी ने अपनी अर्निंग से खरीदी हुई हो, उस पर किसी का स्पेशल अधिकार नहीं है। वो चाहे तो किसी भी बच्चे को दे सकते हैं अपने, चाहे तो किसी भी अन्य इंसान को दे दें, लेकिन वो उनकी संपत्ति है। और चाहे वो उन्हें किसी और ने दी हो, जैसे मम्मी की साइड से शादी के टाइम पे उन्हें दान दी मिली हो या फिर किसी और ने उन्हें दान दी हो, तो वो उनकी सह संपत्ति है, वो उनका अधिकार है कि वो उसे किसे देना चाहते हैं। ठीक है, इस पर आप कोई केस नहीं कर सकते कि ये मेरी है, नहीं, ये पिताजी की खुद की अर्निंग है। सह संपत्ति वाले केस में ये होता है कि जब तक बच्चा नाबालिग होता है तब तक उसका हक होता है माता पिता की property पे, क्योंकि फिर वो कमाएगा कैसे, उसका खर्चा कौन उठाएगा, तो उस टाइम तक होता है। और दूसरा, अगर कोई बच्चा डिसेबल है तो बिस्तर पे पड़ा है, वो कुछ नहीं कर सकता है, तो उस केस में भी जो फादर की खुद की अर्निंग वाली property होती है उस बच्चे पे उस बच्चे का उस property पर अधिकार होता है। ठीक है, लेकिन जो अपना मैच्योर हो चुका है उसका कोई अधिकार नहीं है, उस पर माँ बाप जब भी चाहें अपने बच्चे को बेदखल कर सकते हैं। और तीसरी संयुक्त संपत्ति, मतलब जो आपने अपने फादर के साथ मिल के ख़रीदी हो, तो उस पर आपका भी अधिकार होता है क्योंकि आपने उसके लिए पैसे दिए हैं। अगर आपके पास इसका कोई सबूत है कि आपने भी इसमें कुछ कंट्रीब्यूशन किया है, तो उसमें भी आपके फादर आपको बेदखल नहीं करते।
मैंने ये चीज़ें इसलिए बताई ताकि क्योंकि मुझसे ज़्यादा आपको पता होगा कि आप जिस property के बारे में जानना चाहते हैं वो किस वे में आपसे बिलोंग करती है, दादा की है, खुद की खरीदी हुई है या जो भी है, इससे आपको अंदाज़ा लग जाएगा। दूसरी बात आपका ये है कि आप अडॉप्ट किए हुए हैं। अडॉप्ट का मतलब कि कभी-कभी ऐसा भी होता है कि रख लिया होता है भाईचारे में कि चलो मतलब मुझे इसके, मैं इसको पाल लूँगा, लेकिन उसका कोई लीगल ऑथोरिटी वो नहीं किया होता है कोर्ट में जाके या वगैरह ना, सीधे अडॉप्ट कर लिया होता है कि आज से मैं तेरी देखभाल करूँगा। और तो अगर लीगली अडॉप्ट नहीं किया है तो फिर तो उसके अलग ही कानून हो गए, उसके लिए तो आपको अपने को वकील वगैरह से बात करनी होगी। और लीगली किया है तो फिर ये बातें ध्यान में रखिए जो आपको बताई गई हैं। आपका मेन क्वेश्चन ये है कि मैं इन सब चीज़ों के लिए RTI कैसे डालूँ और किन से पता करूँ, ठीक है। RTI डालने के लिए ना बहुत सारे ऑप्शन हैं, जैसे कि हम गांव के लेवल पर अगर पूछ रहे हैं तो हम विलेज रेवेन्यू ऑफिसर को डाल सकते हैं, ठीक है। हम रजिस्ट्रार को डाल सकते हैं, रजिस्ट्रार के जो pio होता है, पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर, हर डिपार्टमेंट को एक pio दिया होता है और pio का काम यही होता है कि वो RTI का जवाब देता है, ठीक है। तो उसको स्पेशली भेज सकते हैं, ठीक। और तहसीलदार से भी पता किया जा सकता है। तहसीलदार में तालुका इंस्पेक्टर होता है जो रेवेन्यू का कलेक्शन रखता है और उससे भी पता किया जा सकता है, ठीक है। और स्टेट लेवल पे एक मिनिस्ट्री भी होती है जिनका पूरा पूरे स्टेट के लैंड रिकॉर्ड्स, इन्फॉर्मेशन सब कुछ उनके पास होती है। उसका बेस्ट ऑप्शन है कि आप ऑनलाइन RTI करें, तो उसमें डिपार्टमेंट्स का नाम आता है, खुद ही उसमें pio का नाम आता है कि हमें किससे RTI मांगनी है, तो डायरेक्टली वो बहुत ईजी मेथड होता है अगर ऑनलाइन RTI lagayenge. लेकिन आपका केस थोड़ा सा क्रिटिकल है क्योंकि इन सब चीज़ों की जानकारी के लिए हमें सर्वे नंबर, खसरा नंबर, हल्का नंबर, सीट नंबर, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए। वही तो हम मेंशन करेंगे RTI में कि मुझे मेरा ये खसरा नंबर से घर है, ये लैंड है, ये चीज़ें हैं, तभी आपको वो ढूंढ के पता करके डाटा देगा, रिप्लाई देंगे, अदरवाइज़ तो वो रिजेक्ट कर देंगे। और इसमें से अगर कोई भी चीज़ आपको पता नहीं है क्या खसरा नंबर है, ये सारी चीज़ें, तो इससे बेटर है कि आप पहले अपने तहसील में जाके जो वकील होते हैं ना, किसी वकील को पकड़िए, उससे इन्फॉर्मेशन लीजिए।
लॉयर जो है वो आपको एक बेटर गाइड कर सकता है क्योंकि उसे लोकल रस्तों से पता होता है कि वो किस तरीके से खतूनी का खसरा नंबर पता कर पाएगा, ठीक है। तो आप लॉयर का रास्ता अपनाइए, नहीं तो एक ट्राई के लिए लॉयर से ऑथराइज्ड होके मोहर लगवा के उसकी एक RTI भेज दीजिए अगर आपको थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन पहले से पता है तो, ठीक है। So that's it for your query. ये शॉर्ट वीडियोस बनाने का यही मकसद है कि ईजिली मैं आप लोगों के आंसर दे पाऊँ क्वेरीज़ के, और कोई भी अगर सेम क्वेरीज़ रखता है तो ऐसे ही इन वीडियोज़ को देख के वो मुझसे डायरेक्ट कांटेक्ट किए बिना अपने आप इन्फॉर्मेशन ले सकता है। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और क्वेरीज़ को उसी तरीके से पूछते रहिए कमेंट सेक्शन में।